नमस्कार दोस्तों, आपको पता होगा 2017 में जितने भी गल्फ कंट्रीज हैं, गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल के अंदर जो कंट्रीज हैं, उन्होंने बॉयकॉट कर दिया था अपने ही मेंबर qatar को। लेकिन फाइनली 2021 में जाकर ये जो पूरा मामला है वो सुलझ चुका है, प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है। तो ये सारी चीजों के बारे में हम डिटेल से जानेंगे। उसके पहले हम यहाँ पर थोड़ा सा मैप के थ्रू जान लेते हैं एग्जैक्टली हम किस लोकेशन की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर थोड़ा जूम आउट करेंगे और जाएंगे, यहाँ पर आप देख सकते हो गल्फ कंट्रीज हैं। तो यहां पर अगर हम बात करते हैं गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल की, तो टोटल छह कंट्रीज आते हैं इसके अंदर। जैसा कि आप देख सकते हो, एक है जो सबसे बड़ा देश है that is Saudi अरब, और इसकी राजधानी है रियाद। इसके अलावा ऊपर आप देखोगे छोटा सा देश है कुवैत, ये दूसरी कंट्री हो गई। इसके नीचे यहां पर बहरीन आप देख सकते हो, फिर qatar हो गया। तो ये टोटल चार कंट्रीज हो गए। पांचवा कंट्री है UAE, that is United Arab Emirates, और ये है आपका ओमान। तो टोटल छह कंट्रीज हैं आपका गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल के अंदर। तो इन्होंने बेसिकली क्या किया, जो qatar है उसके ऊपर कई सारे इल्जाम लगाए, यहां पर उसके लिए कई सारे कंडीशंस रख दिए, मैं आपको आगे बताऊंगा। लेकिन यहां पर इसकी वजह से क्या होता है कि qatar को प्रॉब्लम हो जाती है। जैसा कि आप देख सकते हो qatar जो है, एक तो आपको पर्शियन गल्फ के अंदर दिख रहा होगा, ये बाउंड्री शेयर करता है सिर्फ और सिर्फ सऊदी अरब के साथ। तो सऊदी अरब ने क्या किया कि इसका जो एयर स्पेस है यहां पर और जो बाउंड्री है, दोनों को qatar के लिए क्लोज कर दिया। यूएई ने भी इनफैक्ट यहां पर सबसे कड़ा निर्णय लिया था। लेकिन यहां पर आप देख सकते हो जो qatar है बेसिकली उसको क्या करना पड़ता था कि अपने फ्लाइट्स वगैरह को डाइवर्ट करना पड़ा, ईरान के थ्रू जाना होता था और फिर वो गुजर सकता था। इसके लिए यहां पर काफी समय से प्रॉब्लम हो रही थी और ये जो क्राइसिस है फाइनली सॉल्व हो चुकी है। तो जैसा कि आप यहां पर देख सकते हो, Saudi Arab opens its border with Qatar. यहां पर आप न्यूज भी देख पाओगे, Qatar crisis, Saudi Arabia and allies restore diplomatic ties with Emirat. तो इसके बारे में हम जानेंगे डिटेल से, प्रॉब्लम क्या थी, यहां पर क्यों सॉल्यूशंस निकला है और यहां पर इल्जाम क्या क्या लगाया गया था। तो काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ ऐप के लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं दोस्तों यहां पर क्या हुआ है। तो जैसा कि मैं आपको बताया, तीन साल पहले सऊदी अरब के द्वारा जो पूरा कोएलिशन है उन्होंने यहां पर अपना जो टाइज है, एक तरह से ऑफिशियल टाइज है, उसको qatar के साथ यहां पर बॉयकॉट कर दिया था, कैंसिल कर दिया था। qatar के साथ वो नहीं कर रहे थे। लेकिन ट्यूसडे को अभी रिसेंटली यहां पर सऊदी के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं उन्होंने अनाउंस किया है ये बात कि यहां पर जितने भी टाइज थे उसको वापस से रीस्टोर कर दिए गए हैं। मतलब कि जो बाउंड्री वगैरह क्लोज की गई थी qatar के साथ, जो ऑफिशियल टाइज थे उन सबको वापस से रीस्टोर किया जा चुका है। तो बेसिकली यहां पर प्रॉब्लम क्यों आया था, 2017 में सऊदी के द्वारा जो पूरा कोएलिशन है उन्होंने एक तरह से इल्जाम लगाया था। जैसे कि आप देख सकते हो रियाद हो गया, इनफैक्ट जो अबू धाबी है, यूएई है, यहाँ पर कुवैत है, सभी लोगों ने मिलकर एक तरह से कतर के ऊपर इल्जाम लगाया कि यहाँ पर वो जो इस्लामिस्ट ग्रुप है, रेडिकल इस्लामिस्ट ग्रुप, उनको एक तरह से सपोर्ट करता है दोहा। इसके लिए यहाँ पर अभी के लिए उन, उनसे जो टाइज हैं वो कतर के साथ कैंसिल कर दिए जा रहे हैं। लेकिन इसका जो मेन मोटिव था दोस्तों वो ये था, क्योंकि आप देख सकते हो जो कतर है आपका, वो यहाँ पर ईरान के साथ उसके अच्छे संबंध थे। और इसके साथ आपको पता ही है कि यहाँ पर जो सऊदी अरब है वो आपका सुन्नी मेजॉरिटी कंट्री है और यहाँ पर जो ईरान है वो शिया मेजॉरिटी है। और आपको पता ही होगा कि ईरान और सऊदी अरब में काफी ज्यादा एक तरह से अपोजिट देखने को मिलता है। तो यहां पर इसी की वजह से जो सऊदी अरब है उसको पसंद नहीं आता था कि जो कतर है वो अपना अच्छा रिलेशन क्यों रख रहा है आखिरकार ईरान के साथ। इसी की वजह से आप कह सकते हो एक बहुत बड़ा कारण था जिसकी वजह से जो टाइज थे वो कट कर दिए गए थे। जहां तक गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल की बात है दोस्तों, याद रखिएगा 1981 में इसको स्टैब्लिश किया गया था। तो इन सारी चीजों को देखते हुए यहां पर जो सऊदी अरब के द्वारा ये पूरा कोएलिशन है, उन्होंने ये बोला कतर को, हम आपके सामने 13 डिमांड्स रख रहे हैं, 13 ऐसे डिमांड रख रहे हैं जिसको आपको फुलफिल करना होगा। उसमें से बहुत ही एक बड़ा डिमांड था, आपने सुना होगा news channel Al Jazeera. Al Jazeera basically Qatar के द्वारा ऑपरेट किया हुआ न्यूज चैनल है, उसको पूरी तरह से क्लोज कर देना, क्योंकि सऊदी अरब का कहना था कि जो अल जजीरा है वो यहां पर कई तरह के ऐसे इल्जाम लगाता है सऊदी अरब के ऊपर, मतलब कि यहां पर कतर अपने कंट्री के अंदर तो न्यूज फ्रीडम नहीं देता है, लेकिन बाकी देशों पर लगातार उंगली उठाई जाती है कतर के जो चैनल है अल जजीरा के द्वारा। तो यहां पर एक डिमांड था कि अल जजीरा को कैंसिल कर दिया जाए। इसके अलावा ईरान के साथ जो संबंध है उसको कैंसिल किया जाए कतर और ईरान के बीच में जो चल रहा है। इसके अलावा टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को जो फंडिंग दी जाती है उसका जो रिलेशन है मुस्लिम ब्रदरहुड जो आपका इजिप्ट के अंदर है, दाएश हो गया, अलकायदा हो गया, ऐसा इल्जाम लगाया जाता है कि उनको यहां पर सपोर्ट करता है ईरान, तो उसके साथ अपनी टाइज को कट करे। यहां पर कतर के द्वारा जो फंडिंग दी जाती है और भी कई सारे मीडिया ऑर्गेनाइजेशन को, उसको शट डाउन किया जाए। इसके अलावा यहां पर जो टर्की के मिलिट्री प्रेजेंस है कतर के अंदर, आपको पता होना चाहिए कि सऊदी अरब का टर्की के साथ भी रिलेशन अच्छा नहीं, ऑल्दो दोनों मुस्लिम मेजॉरिटी देश हैं, लेकिन यहां पर टर्की अपने आप में एक तरह से बड़ा देश निकलकर सामने आना चाहता है, जो कि सऊदी अरब उसको पसंद नहीं करता। तो यहां पर टर्की के साथ भी जो संबंध है उसको कट किया जाए। इस तरह के आप बहुत सारे कंडीशंस देख पाओगे, आप चाहो तो पूरा डिटेल में इसको देख सकते हो। ये कंडीशंस रखे गए थे, तेरह कंडीशंस कतर के ऊपर कि आप इसको मानो, अदरवाइज हम यहां पर जो भी टाइज हमने कट किया है उसको हम रिस्टोर नहीं करेंगे। लेकिन यहां पर कतर का क्या बयान आया, कतर ने कहा कि हम ऐसा कुछ भी नहीं करते, हम किसी को भी इस तरह की फंडिंग नहीं देते हैं। और यहां पर कतर ने एक तरह से जो ये जो आपके टाइज कट किए गए थे उसको एक तरह से वायलेशन बताया इंटरनेशनल लॉज के हिसाब से, और ये कहा कि हमारा जो संबंध है ईरान और टर्की के साथ और ज्यादा स्ट्रांग ही होगा, आप चाहते हो कि हम अपना जो जो संबंध है उसको कम कर दें, ऐसा हम नहीं करेंगे। इनफैक्ट मैं आपको एक और इंटरेस्टिंग चीज बताता हूं कि यहां पर सऊदी अरब तो और यूएई ये जो दोनों देश हैं वो बहुत ज्यादा अगेंस्ट हो गए थे कतर के, लेकिन यहां पर ये जो कुवैत आप देख रहे हो और जो ओमान है वो यहां पर चाहते थे कि वापस से जो चीजें हैं वो रीस्टोर हो जाएं। तो एक तरह से ये जो पूरा आपका ग्रुपिंग था उसके अंदर भी आपको डिवाइड देखने को मिलेगा। और यहां पर एक सबसे बड़ा कारण आपको याद होना चाहिए दोस्तों, कतर जो है वो बहुत तेजी से पिछले 40 वर्षों से आप देखोगे तो कतर का बहुत तेजी से राइज आपको देखने को मिलेगा। It was one of the poorest Gulf states, लेकिन आगे चलकर आज के डेट में it is one of the wealthiest. जी हां, उसका पर कैपिटा इनकम आप देखोगे तो टॉप 10 के अंदर आता है, तो बहुत ज्यादा वेल्थ है कतर के अंदर। और यहां पर आप देख सकते हो कि इसका एक मेन कारण यह हुआ क्योंकि कतर को यहां पर बहुत सारे जो रिजर्व हैं ऑयल और गैस के, ऑयल के तो होते नहीं लेकिन गैस के जो रिजर्व है दोस्तों, इनफैक्ट आपको पता होना चाहिए जो फरजाद बी गैस रिजर्व है वो भी जो भारत की कंपनीज के द्वारा आपका लाया गया है वो भी आपका पर्शियन गल्फ में है। तो यहां पर गैस के रिजर्व आपको बहुत ज्यादा देखने को मिलेंगे। तो यहां पर क्या होता है कि जो कतर है वो चाहता है कि ईरान के साथ उसके संबंध अच्छे हों, क्योंकि यहां पर जो भी गैस रिजर्व है उसमें कोई डिस्प्यूट ना आ जाए, दोनों के संबंध यहां पर वो अच्छे रखने चाहता है। इसी के लिए यहां पर कतर कहता है कि हम ईरान के साथ अपना संबंध अच्छा बिगाड़ेंगे नहीं, हम अच्छा ही रखेंगे। तो एक सबसे बड़ा कारण आ जाता है। दूसरा आपको पता है कि सऊदी अरब का रिलेशन अच्छा नहीं है ईरान के साथ, ये एक कारण हो गया। इसके अलावा मैंने आपको बताया कतर के द्वारा कई ग्रुप्स को सपोर्ट किया जाता है, जैसे कि पैलेस्टीन का जो हमस है, ठीक है, हमास है गाजा पट्टी के अंदर, गाजा स्ट्रिप जो हम कहते हैं, उसको एक तरह से सपोर्ट किया जाता है कतर के द्वारा। मुस्लिम ब्रदरहुड इजिप्ट के अंदर, इस्लामिस्ट ग्रुप है कई सारे सीरिया जो कि खिलाफ हैं सऊदी अरब के, उसको भी यहां पर कतर सपोर्ट करता है। तो ये एक सबसे बड़ा कारण था जिसकी वजह से ये सारी चीजें देखने को मिलती हैं। लेकिन इसी के बीच आपको पता होना चाहिए कि यूएस का भी बहुत बड़ा रोल है। अभी आपको पता है कि जो डोनाल्ड ट्रंप है, वैसे तो आप चुनाव हार चुके हैं, तो यहां पर डोनाल्ड ट्रंप का अगर आप देखोगे तो उनका तो पता ही है आपको कि उनके जो बयान थे वो हमेशा चेंज होते रहते थे। तो जब स्टार्टिंग में ये जो आपका टाइज कट किया गया था सऊदी अरब के कोलिशन के द्वारा कतर के ऊपर, तो उस समय तो ट्रंप सपोर्ट कर रहे थे सऊदी अरब को और कह रहे थे कि हाँ कतर एक तरह से फंडर है, फंडर है ऑफ टेरर, मतलब कि टेरर को फंड करता है। लेकिन धीरे धीरे यहां पर अचानक से 2018 में जो ट्रंप है उन्होंने अपना बयान बदल दिया, यू टर्न ले लिया और ये और कतर को एक तरह से प्रेज किया और ये कहा कि वो टेररिज्म को रोकने में काम आ रहा है। तो फाइनली जाकर 2020 के आखिरी में, दिसंबर के आखिरी के मंथ में यहां पर जो पूरा क्राइसिस है उसमें ब्रेक थ्रू देखने को मिलता है। और इसका सबसे बड़ा कारण मैंने आपको बताया था कि जो कुवैत है वो चाहता था कि संबंध अच्छे हों और कुवैत ने काफी ज्यादा मेहनत की ताकि कतर और बाकी जो गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल के जो मेंबर्स हैं उनके संबंध अच्छे हो जाएं। तो एक तो कुवैत का रोल है इसके अंदर। दूसरा आपको पता होना चाहिए जो ट्रंप, डोनाल्ड ट्रंप के सन इन लॉ हैं और जो सीनियर एडवाइजर हैं जेरेड कुशनर, उन्होंने भी यहां पर विजिट किया था सऊदी अरब और कतर के अंदर दिसंबर के महीने में। और यहां पर बताया जाता है कि इस वीक भी वो यहां पर प्रेजेंट थे जीसीसी समिट के अंदर। तो सभी ने मिलकर एक तरह से यहां पर कोशिश की और फाइनली जाकर यहां पर आप कह सकते हो कि जो संबंध हैं कतर और बाकी देशों के साथ वो अब सुधर चुके हैं। और जो लेटेस्ट रिपोर्ट आ रही है यहाँ पर संबंध को लेकर, ये रॉयटर्स की रिपोर्ट है, आप देख सकते हो। इसमें यह बताया गया है कि एक एग्रीमेंट किया गया है वापस से कि जो भी एयर स्पेस होगा, ओपन एयर स्पेस, लैंड हो गया, सी बॉर्डर हो गया, सभी कतर के लिए खोल दिए जाएंगे सऊदी अरब के साथ, क्योंकि सऊदी अरब के साथ ही वो अपनी बाउंड्री शेयर करता है। यहां पर ब्लूमबर्ग की भी रिपोर्ट है और यह भी कहा गया है कि 2017 में सऊदी अरब ने यहां पर एक यूट्यूब में एक सॉन्ग डाला था, हेट सॉन्ग डाला था कतर के खिलाफ, उसको भी डिलीट कर दिया गया है यूट्यूब चैनल से। तो ये सारी चीजें हुई हैं दोस्तों। आई होप कि ये जो पूरा वीडियो था, सऊदी अरब ने बॉर्डर ओपन किया है कतर के साथ, इसके बारे में सभी कुछ आपको जानने को मिल गया होगा। जाने से पहले मैं यहां पर आपके लिए क्वेश्चन लेकर आया हूं जीसीसी और भारत के बारे में। दो स्टेटमेंट हैं इससे रिलेटेड, बताइए कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट होगा। इसका जो राइट आंसर है मैं हमेशा की तरह अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.